नमस्कार दोस्तो दोस्तो आज हम देखेंगे RPSC 2nd Grade का Social Science यानी SST का सलेबस तो उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो किर्पै करके सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए पहले हम इसके पेपर पैटरन की बात करते हैं इसका जो पेपर पैटरन है टोटल ये 300 मार्क्ष का पेपर होगा जिसके लिए आपको 2 गंटे 30 मिनट का समय मिलेगा इसमें 150 क्यूशन होंगे और जो प्रते क्यूशन है वो 2 अंकों का है इस परकार ये 300 अंकों का पेपर होगा इसकी अगर हम बात करें तो इसमें नोलेज ओफ सेकेंडरी एंड शीनियर सेकेंडरी स्टेंडर्ड यानि दसवी और बारवी के स्थर का 180 के क्यूशन पूछे जाएंगे और ग्रेजुएशन स्टेंडर्ड के 80 मार्क्ष के और टीचिंग मैथड से 40 मार्क्ष के क्यूशन इस पर का टोटल 300 मार्क्ष हो गए और इसमें जो नेगिटिव मार्किंग है वो भी रहेगी और जो सभी क्यूशन है वो समान अंगों के होंगे तो चलिए अब सिलेबस देख लेते हैं इसमें सामिल किया गया है फर्स्ट सब्जेक्ट है हिस्ट्री हिस्ट्री के अंदर सि भक्ती और सूफी सिस्टम मुगलकाल जिसमें 1526 चे 1707 और लेजिस्टी ओफ सिवाजी स्वतंतरता आंदोलन बैक्ग्राउंड ओफ अठारसो स्थावन बर्थ ओफ कॉंग्रेस रोल ओफ गांधी यानि गांधी की भूमिका पार्टिशन ओफ इंडिया फ्रेंच रिवोल्य इंडियूशन अमेरिकन वार इंडिपेंडेंस रुशियन रिवोल्यूशन लीग ओफ नेशन्स एंड दा यूएन इंडिया ज रोल ओफ वर्ड पीस और आगे इसमें जोग्रोफी दूसरा सब्जेक्ट जोग्रोफी है जोग्रोफी के अंदर भी बहुत सारे टोपिकों को सामिल किया गया है आपका तीसरा सब्जेक्ट है इकोनोमिक्ष इकोनोमिक्ष के बाद है इसमें पॉलिटिकल साइंस पॉलिटिकल साइंस और फिर उसके बाद सोसोलोजी फिर पब्लिक एड्मिनिस्ट्रेशन इसके बाद है फिलोसोपी और इसके बाद इसमें जो टीचिंग मैथेड्स है उनसे समंदित क्यूशन पूछे जाएंगे अब हम बात करते हैं इसकी बुक्ष के बारे में बुक्ष का अगर हम देखें इसमें तो बुक्ष आप कक्षा 9, 10, 11, 12 चारो कक्षाओं की बुक्ष पढ़ सकते हैं सामाजिक विज्ञान की जो अभी नए सलेबस के अकोर्डिंग आई है उनसे आप अच्छी तयारी कर सकते हैं और साथ में ही मार्केट से कोई भी पुस्तक खरीद कर तयारी करें और इन दोनों के साथ आप तयारी कीजिए आपका सेलेक्षन निश्चीत रूप से होगा तो धन्यवाद दोस्तों अगर आपको मारा वीडियो पसंदाद वीडियो को लाइक करें शेयर करें कमेंट करें चैनल को सब्सक्राइब करन आप ले